हलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताने जारों कि कैसे आप अपने Vivo Y01 Android में आप जो होम स्क्रीन लेयाउट सैटिंग को अपना चेंज कैसे कर सकते हैं और ये Home Screen Layout Setting जो होने के बाद इस सैटिंग कैसे काम करेगी आज के इस वीडियो में हम आपको डीटेल में जान करी देने वालों तो चलिए आप पर वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने मुवाइल फोन में सेटिंग पेज ओपन करना है ठीक है सेटिंग पेज को ओपन कर लीजे अपने मुवाइल फोन में सेटिंग पेज में आपको नीचे यह option मिलगा lock screen and wallpaper इस option को select करना है इसके अगले पेज में आपको नीचे यह option मिलगा home setting इसे आपको select करना है इसके अगले पेज में आपको यह option मिल जागा home screen layout का इस option पे select करना है यह आपका इस तरीके से यह page overview होगा यह जो उपर की side आप screen दे रखे है यह आपकी mobile phone की home screen होती है जितने भी home screen पे आपके pages है आपको नीचे की side यह दो option दे रखे है 4 x 6, 5 x 6 इन दोनों option का आपको use करना है तो यह पर देखे है आपका इन दोनों में से किसी भी एक option पे पहले से selected होगा जिसे मेरा 5 x 6 पे यह blue color की line बनी हुए है इसके 4 हो ठीक है तो यह पर आपको जो आने इन दोनों का use में आपको बता देता हूँ आप अपने हिसाब से इसे change करके use कर सकते है देखे 4 x 6 का मतलब होता है 4 x 6 का मतलब होता है कि आपके जो home screen पर mobile phone के home screen पर जो apps है न उन apps की 4 खड़ी line है यह देखे 1, 2, 3, 4 4 खड़ी line होगी 4 का मतलब ही हो गया और 6 का मतलब हो गया 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 लेटी होई line है apps की 4 खड़ी और 6 लेटी होई line है इस तरीके से हमारे mobile phone का यह home screen layout दिखाई देगा अगर आप इसे 4 x 6 पे select करेंगे और अगर आप इसे 5 x 6 पे select करेंगे तो आपका जो mobile phone की home screen पे apps का जो layout है न home screen का जो layout है वो आपका 5 x 6 में हो जाएगा 5 खड़ी line होगी apps की इस तरीके से और 6 लेटी होई line होगी यहाँ पर अगर मैं और भी apps यह नीचे की side add करूँगा तो यहाँ पर apps यह चटी line बन जाएगी है तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आपको दोनों के बारे में बता दिये कैसे काम करते हैं आप इन दोनों में से कोई भी option अगर आप select करेंगे न दूसरा तो आपको नीचे apply का बटन जरूर दबाना है तब ही आपकी setting चेटिंग चेंज होगी apply का बटन जरूर तबाने इस बात का ध्यान रुखना है तो इस तरीके सा आप अपने mobile phone में home screen layout setting को आप change कर सकते हैं